तो देखो नॉर्मली यूज करना है ना, सिटी में ज़्यादा ट्रैवल नहीं है, 10-5 किलोमीटर चलना है डेली, तो आप जेल वाला भी ले लो भाई। बाद में ख़राब होगा यार, मान लो 2 साल में भी ख़राब हो जाता है, तो आप 9 से 10 हज़ार रुपये फिर बाद में डाल देना, फिर आपका नया बैटरी हो जाएगा। ऐसे जगह पे भी लेके आते हो ना, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं भाई। यार भाई क्या ब्रेक है यार, पीछे अपने को ड्रम मिलता है और इतना तगड़ा ब्रेक यार, मेरी प्लेटिना का भी इतना तगड़ा ब्रेक नहीं है। काश बजाज वालों शर्म करो यार, बताओ 62,000 की गाड़ी में इतना तगड़ा ब्रेक मिलता है और मेरे से भाई 82,000 रुपये लिए थे। हेलो भाई नवंकित भाई, आप बूट स्पेस देख के समझ गए होगे ये कौन सी गाड़ी है। अगर उससे नहीं समझे तो मैं आपको यहाँ पे बैजिंग दिखला देता हूँ। देखो ये वही गाड़ी है, कुछ दिन पहले हमने देखा था भाई, ये बिल्कुल ही vespa से इंस्पायर्ड है। आज अपन इस गाड़ी को ड्राइव करके देखने वाले हैं भाई, गाड़ी चलाने में कैसी है। अक्सर हम हर गाड़ी देखते रहते हैं भाई, कुछ दिन पहले मैंने आपको ओकिनावा दिखलाया था, मतलब हर एक गाड़ी जो हमें मिल जाता है वो चला के देखते रहते हैं कैसा चलाने में है। आज अपन देखते हैं भाई 62,000 वाली गाड़ी चलाने में कैसी है। इसमें अपने को 2 बैटरी पैक मिल जाते हैं, एक आपका वही एसिड वाला आता है, एक आपका लिथियम आयन आ जाता है। तो ये अपने पास लिथियम आयन वाला है, अगर आप चाहो तो एसिड वाला भी ले सकते हो। सबसे पहले तो भाई बैठते हैं इस गाड़ी पे। यार बहुत ही छोटी छोटी सी लगती है यार, और सीट भाई 2 जने के लिए बहुत ही कंफर्टेबल है, 3 जने नहीं बैठ सकते। और देखो मैं चाबी भी भूल जाता हूँ, अगर आप कामचोर हो तो ऐसे डबल टैप करते हो तो आपकी गाड़ी स्टार्ट भी हो जाती है। बैठ जाओ ना अच्छे से। तो भाई चाबी लगाते हैं फिजिकल की, यार फालतू में क्यों पॉकेट में रखना। बाकी आपको गाड़ी मतलब ऐसे देखो, ऐसे आपका बंद हो जाता है, इससे बंद नहीं होगा भाई, मैंने स्टार्ट करा है ना, जब तक ये मैं लॉक नहीं करूँगा। आप जाके देखो स्टार्ट हो चुकी है। आपको गाड़ी चलाने के लिए यहाँ पे पार्किंग वाला बटन नहीं यार, गाड़ी ऑटोमेटिक आपकी स्टार्ट हो जाती है जैसे ही आप इग्निशन ऑन करते हो। मैं वाइजर को बंद करता हूँ और गाड़ी को ले चलते हैं भाई। यार देखो इलेक्ट्रिक गाड़ी में मेरे को पर्सनली पता है सबसे पहला चीज़ क्या अच्छा लगता है भाई, इनका जो है ना, इनमें ना ही अपने को आवाज़ वगैरह मिलता है, ना ही वाइब्रेशन वगैरह मिलता है। तो मतलब उठाते ही आपको अलग सा फील आता है भाई, कौन सी गाड़ी पे बैठ गए हैं, ऐसा सीन होता है। और ये मैंने आपको बताया था इसमें अपने को 2 गियर मिल जाते हैं, 2 गियर नहीं भाई 3 गियर आते हैं, मैं भूल गया, स्विच देखा तो याद आया। तो अभी फर्स्ट गियर में चल रही है और मैंने आपको बताया था ना, देखो इसमें आपको ज़्यादा टॉप स्पीड नहीं मिलता, लेकिन हाँ भाई 62,000 रुपये में क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो गाड़ी तो वैसे बहुत ही छोटी छोटी सी है, मतलब 3 जने तो नहीं बैठ सकते इस पर, लेकिन 2 जने कंफर्टेबली बैठ सकते हैं। भाई भी बैठे हैं हमारे साथ जो शोरूम से हैं। बाकी यहाँ पे देखो अपने पास इतना स्पेस बच रहा है। ये सब स्पेस वगैरह मैं आपको आगे चल के बतलाता हूँ। सबसे पहले इसके मोटर वगैरह की बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको उतना पावरफुल मोटर नहीं मिलता भाई, वैसे कंपनी तो भाई 500 वाट तक पावर मतलब कहती है, लेकिन इसमें अपने को ज़्यादा थोड़ा सा मिलता है ताकि आपको चलाने में मज़ा आए। और वही बात BLDC motor मिल जाता है आपको, जिससे अच्छा खासा आपको रेंज वगैरह भी मिल जाता है और वो वाटर प्रूफ भी है भाई, थोड़ा बहुत आप पानी में भी ले जाते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये सीन हो जाता है। अभी देखो इन सब पे कोई डीपली नहीं जाता, BLDC है क्या है वो है, उससे मतलब नहीं रहता। कस्टमर जब लेने जाता है तो भाई उनको मतलब ऐसे तरीके से नहीं समझाया जाता कि BLDC motor है ऐसा है। देखो वाटर प्रूफ है, आप इतना समझ जाओ वाटर प्रूफ है, गाड़ी आपकी पानी में खराब नहीं होगी। बाकी मैंने आपको बताया ना इसमें दो बैटरी पैक मिलता है, दोनों का आपको जो डिटेल है वो डिस्प्ले पे शो हो रहा होगा। एक में अपने को रेंज मिल जाता है वही 60 किलोमीटर तक, बाकी दूसरे में आपको वही 80-85 तक रेंज मिल जाएगा। वो अगर आप लिथियम आयन वाला लेते हो तो एसिड वाले में आपको थोड़ा सा कम रेंज मिलता है, ये सीन हो जाता है। बाकी प्राइस भी देखो ना भाई, 62,000 के अराउंड उसका, 62 नहीं यार 65,000 के अराउंड उसका ऑन रोड प्राइस जाता है। जो आप जेल वाला बैटरी लेते हो, लिथियम आयन वाला वही 84-85 हज़ार के अराउंड चला जाता है। मेरे को हालांकि देखो जो 65,000 वाला है ना वो बहुत ही वैल्यू फॉर मनी लगता है। पता है क्यों? क्योंकि भाई नॉर्मली किसी बंदे को लेना हो ना वो आराम से ले सकता है। मैं कहाँ पे चला गया यार, ड्राइविंग एक्सपीरियंस की बात करते हैं यार। देखो हैंडलिंग वगैरह की बात करते हो ना भाई, इस गाड़ी पे दो जने बैठते हो ना तो बहुत ही आगे हो जाते हो आप। इसका सीट थोड़ा सा छोटा है, मेरे जैसा लंबा आदमी बैठता है ना तो बहुत ही आगे चला जाता है। और इन सब का जो है ना भाई ये बहुत ही इस साइड है, मतलब आपको देखने में कहीं प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। समझ रहे हो ना मैं क्या बोलना चाहता हूँ। बाकी हैंडलिंग आपको बिल्कुल ही पेट्रोल स्कूटर की तरह मिलता है भाई, कोई आपको दिक्कत वाली बात है ही नहीं। अभी बात कर लेते हैं इसके ब्रेकिंग की। भाई देखो टर्निंग है तो देखो आराम से आपकी गाड़ी टर्न हो जाती है, मतलब मेरे को फील भी नहीं आ रहा कि ये पेट्रोल है कि बैटरी वाली है, क्योंकि देखो बस एक चीज़ का आपको अंतर मिलता है वो वाइब्रेशन वगैरह आवाज़ वगैरह का, इसमें अपने को वो कुछ नहीं है भाई। तो हैंडलिंग के मामले में गाड़ी एक नंबर है, बिल्कुल ही आपको कम्यूटर स्कूटर की तरह हैंडलिंग मिलता है, कुछ अलग आपको देखने को नहीं मिलता। अभी देखो चलते चलते हम दो गियर लगा सकते हैं, तीन गियर लग गया, देखो दो गियर लगा दिया हमने, गाड़ी ज़्यादा स्पीड में हो गई। ऐसा नहीं है कि भाई आपको रोक के गियर लगाना है, ऐसा नहीं है, आप चलते चलते भी आराम से लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं अपने को। बाकी अभी ढलान है, ब्रेकिंग भी टेस्ट कर लेते हैं। यार भाई क्या ब्रेक है यार, पीछे अपने को ड्रम मिलता है और इतना तगड़ा ब्रेक यार, मेरी प्लेटिना का भी इतना तगड़ा ब्रेक नहीं है। काश बजाज वालों शर्म करो यार, बताओ 62,000 की गाड़ी में इतना तगड़ा ब्रेक मिलता है और मेरे से भाई 82,000 रुपये लिए थे, फिर भी इतना तगड़ा ब्रेक नहीं है भाई। ब्रेक का तो यार फैन हो गया। फ्रंट वाला थोड़ा टेस्ट करते हैं भाई, आगे वाला भी स्लिप कर रहा है यार, मतलब ब्रेकिंग के मामले में गाड़ी एक नंबर है। फ्रंट में तो डिस्क है, बाकी रियर में अपने को ड्रम मिलता है। और एक चीज मैं आपको बतलाता हूँ, कोई भी स्कूटर चलाते हो भाई, पेट्रोल हो गया इलेक्ट्रिक हो गया, थोड़ा सा भी आपका स्टीयरिंग अगर घुमा रहता है ना तो ब्रेक मत लिया करो फ्रंट वाला, आपका फटाक से स्किड हो जाएगा। मैं पता है एक बार गिरा था भाई, बहुत ही तगड़ा गिरा था, मेरे को मतलब जैसे कह सकते हो दंड देना पड़ा थोड़ा यार घुमा के। ऐसे तो नॉर्मल रोड पे चला ही लिए, थोड़ा इसका सस्पेंशन टेस्ट करते हैं। अभी देखो यहाँ पे तीन तीन ब्रेकर है भाई, देखो सस्पेंशन के मामले में गाड़ी थोड़ा सा स्टीप है यार। फ्रंट में अपने को टेलीस्कोपिक मिलता है, रियर में वही हाइड्रोलिक टाइप वाला मिलता है भाई। यार टर्निंग के मामले में गाड़ी एक नंबर, मेरे को फील ही नहीं करा रही है कि भाई मतलब जैसे होता है ना कि टर्निंग करने में हालत ख़राब हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं है भाई। और दो जने गाड़ी पे बैठे हुए हैं तो मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि अंडर पावर गाड़ी है। नॉर्मली देखो चलाने के लिए भाई गाड़ी एक नंबर है यार। देखो सस्पेंशन स्टीप है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपको सीट भी बहुत ही कंफर्टेबल मिलता है, आपको उतना लगता ही नहीं है कि आप गचकी वाले एरिया में चल रहे हो। और इसका सीट का कुशनिंग अपने को एक नंबर मिलता है भाई। मतलब यार देखो मैंने एक चीज़ नोटिस करा है, ओकिनावा का ले लो या फिर इनका ले लो, मेरे को सीट इनका एक नंबर लगता है भाई। हालांकि praise Pro का थोड़ा सा मेरे को टाइट लगता है पर्सनली, लेकिन इसका भाई इतना मुलायम है। लेकिन ये लेते ही पता है आपको क्या करना पड़ेगा, सीट कवर लगाना पड़ेगा भाई। इतना मुलायम है, अगर कोई भी थोड़ा सा भी चाबी लगा देगा ना फट जाएगा, ऐसा सीन हो जाता है। मतलब बहुत ही मुलायम चीज़ इसमें लगाया गया है। और देखो इस गाड़ी को लेते हो ना भाई, komaki की ये VP है, तो ऐसे जगह पे भी लेके आते हो ना, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं भाई। ये देखो भाई, ये देखो, मतलब यार आपको मतलब ऐसा नहीं लगेगा कि कभी भी गाड़ी अंडर पावर है। अभी दो जने, आपका वेट कितना है भैया?
मेरा 55।
55 kg के भैया हैं और मैं 75 kg का हूँ, तो समझ लो यार 1.5 क्विंटल में थोड़ा सा कम वेट है इस पे। और गाड़ी बिल्कुल भी अंडर पावर नहीं लग रही है भाई। मतलब इसमें अपने को भले ही ज़्यादा टॉप स्पीड नहीं मिलता, मैंने आपको बताया था रिव्यू वाले वीडियो में 40 तक अपने को टॉप स्पीड मिलता है, हालांकि स्पीड थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो मतलब आपको दिखने में ऐसा लगेगा कि भाई गाड़ी कम स्पीड में चलती है, लेकिन यार चलाने वाइज बिल्कुल भी आपको फील नहीं होगा कि गाड़ी कम स्पीड में चल रही है। यार नॉर्मली यूज करने के लिए कितना बढ़िया यार, सस्पेंशन भी बढ़िया है यार, फालतू का कोई आवाज़ नहीं है, ढन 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 कोई कोई स्कूटर करता है। मैंने कुछ दिन पहले राफ्ट का चलाया था इलेक्ट्रिक स्कूटर बिहार में ही, यार फालतू का इतना ढन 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 उसमें कर रहा था, पूछो मत। और मैंने यार हॉर्न भी अच्छा है भाई, और ये देखो इंडिकेटर चलाते हो तो पीपी भी करता है, कितनी अच्छी बात है भाई। बाकी ये हो गया आपका लो बीम हाई बीम, और ये हो गया आपका हेडलैम्प ऑन ऑफ स्विच। देखो भाई ब्रेक का तो मैं फैन हो गया यार, मैं अभी 2 नंबर में ही चला रहा हूँ, मेरे को मतलब ऐसा लगा ही नहीं कि गाड़ी अंडर पावर है। 3 नंबर में भी भगाएंगे थोड़ी देर बाद। यार मजा आ रहा है भाई चला के, लेकिन वही है कि थोड़ा छोटी छोटी सी लग रही है यार, कसम से छोटी छोटी सी, मैं मतलब कितनी छोटी गाड़ी पे बैठा हूँ ऐसा लग रहा है। लेडीज के लिए या फिर बच्चों के लिए जो मतलब स्कूल वगैरह जाते हैं, 18+ हो गए हैं, उनके लिए गाड़ी बेस्ट है। और इसमें अपने को RTO वगैरह का भी सीन नहीं है, मतलब आपको हेलमेट वगैरह भी लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको वो ड्राइविंग लाइसेंस का भी जरूरत है। मतलब आप नॉर्मली भी चला सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी आपको नहीं बोलेगा। अब थोड़ा इसको थर्ड गियर पे करते हैं भाई, थर्ड गियर देखो यहाँ पे लग गई है, अभी देखो भगाते हैं यार।
हाँ भाई ये है कि Electric Scooter में थोड़ा सा पिकअप लेट से होता है, लेकिन अगर चाल पकड़ लेती है ना भाई तो then आपको इतना मजा आएगा, कसम से मजा आ जाएगा भाई, मजा आ जाएगा आपको भगाते भगाते। जैसे देखो हैरियर भाग रही है ना, वैसे ये भी गाड़ी भाग रही है, पन पना पन पन, देखो भागते जा रही है, भागते जा रही है, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। और देखो अब बोलोगे भाई komaki उतना पॉपुलर नहीं है, देखो पॉपुलर है यार, जहाँ पे देखो अलग अलग सिटी में, आप छोटे सिटी में बिलोंग करते हो तो इसका शोरूम आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन इनका मेरे को पता है, मैं आपको वैसे ही कंपनी का स्कूटर दिखलाता हूँ जिनका सर्विस वगैरह अच्छा हो और आपको प्रॉपर हर जगह सर्विस मिल जाए भाई, क्योंकि कोई भी भाई को बाद में दिक्कत ना हो यार, ले तो लेंगे लेकिन फिर बाद में मेरे को गाली देंगे कि भाई तूने लिवा तो दिया लेकिन मेरे को सर्विस ही नहीं मिल रहा। देख लेना यार आपके आसपास हो तभी ये गाड़ी लेना, या फिर komaki की कोई भी गाड़ी लेना, कोई भी Electric Scooter का भाई मैं आपको बतलाता हूँ पर्सनली। गाड़ी को मुड़ा लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा हम लोग दूर आ गए हैं यार, और इसको टर्निंग थोड़ा करके देखते हैं। ये देखो मैं लंबा हूँ ना यार, थोड़ा सा पैर मेरा इसमें टच हो रहा है, अगर थोड़ा छोटे हाइट के रहोगे तो आप आराम से टर्न भी कर सकते हो। मेरे को थोड़ा पैर ऐसे नीचे रखना है। देखो व्हाइट कलर, ये ब्लैक कलर, हैरियर कितनी बीच दिख रही है भाई। बाकी 3 नंबर में तो मस्त भाग रही है भाई, मेरे जो तो स्पीड हो ही जा रहा है, लेकिन वही है कि इनको ओवरटेक मैं नहीं कर सकता। इनका कुछ ज़्यादा सर्विस कॉस्ट वगैरह भी नहीं है। जैसे देखो इसमें अपने को 3 सर्विस फ्री मिलता है, उसमें क्या होता है ना भाई, आपका मतलब पूरा गाड़ी चेक हो जाएगा। अगर थोड़ा बहुत आपके द्वारा गाड़ी में कुछ टूटा फूटा रहेगा तो उसका आपको पैसा पे करना पड़ेगा, बाकी लेबर वगैरह का आपको पे नहीं करना भाई। 3 सर्विस का आपको नॉर्मली फ्री रहेगा। बिल्ड क्वालिटी भी मेरे को बढ़िया लगता है भाई, बिल्ड क्वालिटी अपने को भले ही फाइबर मिलता है लेकिन बिल्ड क्वालिटी अच्छा है। स्विचेज वगैरह का क्वालिटी हो गया, या फिर जैसे हॉर्न हो गया, हेडलाइट हो गया, तो ऐसा नहीं लगता कि भाई कुछ आफ्टर मार्केट लगा है। ये वाला थोड़ा सा मतलब चाहती तो komaki चाहती तो थोड़ा इंप्रूव कर सकती थी, लेकिन ठीक है भाई। ये सब ब्रेक लीवर या फिर ये जैसे दोनों ब्रेक लीवर कह लो, इन सब ये सब कह लो, हैंडल बार वगैरह, इन सब का क्वालिटी अपने को एक नंबर मिलता है। इन सब के मामले में कभी आपको वो नहीं लगेगा कि चीप क्वालिटी वाली गाड़ी आप चला रहे हो भाई। ऐसा मत सोचना कि मेरे को पैसा दिया है komaki वाले तो मैं इसलिए ज़्यादा तारीफ कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है भाई। मेरे को जो जेन्युइन लग रहा है वो मैं आपको बतला रहा हूँ। अभी देखो आपका ज़्यादा हाइट है ना तो थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा भाई। देखो मेरे को ऐसा लग रहा है ना, मैं थोड़ा सा भी टर्न करूंगा ना, ये वाला मेरा पैर टच हो जाएगा। देखो ये ट्रक वाला भाई, क्या मैं इनको बोलूँ यार। और ये कॉर्नर पे ऐसे ही डर लगता है कि गाड़ी कहीं स्लिप ना हो जाए। अब बात कर लेते हैं भाई ये गाड़ी किसको लेना चाहिए। तो देखो जिनका रनिंग थोड़ा कम है और सर्विस कॉस्ट से मतलब नहीं है, और साथ ही मतलब पेट्रोल वाली गाड़ी से परेशान हो गए, थोड़ा अलग एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, तो उनके लिए गाड़ी बहुत ही बेस्ट है भाई। मतलब आप जेल वाला भी ले लो तो भी आपके लिए सोने पे सुहागा है। साथ ही वो अगर आप ले लेते हो लिथियम आयन तो और भी बढ़िया है भाई। उसका प्राइस मतलब थोड़ा सा ज़्यादा है मेरे हिसाब से, बाकी जेल वाला भी ले सकते हो, उसमें भी अपने को वारंटी वगैरह अच्छा खासा मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं वारंटी वगैरह की। सबसे पहले मैं आपको बैटरी के बारे में बता देता हूँ। तो इसमें अपने को 2 बैटरी पैक मिलता है। लिथियम आयन वाला लेते हो तो उसका अपने को 2 साल का फुल गारंटी मिलता है भाई। 2 साल के अंदर कुछ भी होता है तो आपको नया मिलेगा बैटरी। 1 साल का आपको वारंटी मिलता है, रिपेयर करके मिलेगा तीसरे साल में। बाकी ये क्यों खुल जा रहा है भाई, मैंने इसको बंद भी नहीं करा अच्छे से। बाकी इसकी बात करते हो जेल वाले की, तो जेल वाले में अपने को भाई मिलता है 14 महीने का वारंटी। इसमें अपने को गारंटी वगैरह नहीं मिलता, 14 महीने का कुछ अंदर हो जाता है तो आपको रिपेयर करके मिलेगा। बाकी उसका लाइफ ज़्यादा नहीं होता भाई, 14 महीने के अराउंड आपका लाइफ होता है जेल वाले का। बाकी अब बात कर लेते हैं मोटर और कंट्रोलर और आपका चार्जर का वारंटी की। तो इसमें अपने को भाई वारंटी मिलता है 2 साल का। अगर 2 साल के अंदर कुछ भी होता है तो आपको रिपेयर करके मिलेगा, अगर रिपेयर नहीं होगा तो then उसके बाद कंपनी नया देगी भाई। ये सीन हो जाता है इस गाड़ी का। और कुछ ज़्यादा आपको तामझाम नहीं है। बाकी प्राइजेज की बात करते हो ना भाई, बहुत भाई कमेंट करते हैं कि बैटरी का भी प्राइस बता दिया करो। तो देखो जेल वाले बैटरी अगर बाद में आप परचेज करना चाहोगे खराब होने के बाद, तो उस सिचुएशन में आपको जेल वाला बैटरी 9 से 12 हज़ार तक मिल जाएगा, मतलब इसी के अराउंड आपको मिल जाएगा। बाकी वही अगर आप लिथियम आयन वाला बैटरी अलग से परचेज करना चाहते हो तो उसका प्राइस भाई 20 से 25-30 हज़ार तक मिल जाएगा, मतलब इसी के अराउंड, कम भी हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है, मतलब इसी के अराउंड आपको मिलेगा। क्योंकि देखो भाई एग्जैक्ट प्राइस क्यों नहीं बता रहा, हरदम प्राइस थोड़ा बहुत घटता बढ़ता रहता है, समझ रहे हो ना। तो ये सीन हो जाता है, मतलब इसी के अराउंड आपको मिल जाएगा। अभी थोड़ा गाड़ी को भगाते हैं यार 3 गियर में, मैं भी बचत कर रहा हूँ, तो ये सीन हो जाता है। बाकी रेंज वगैरह मैंने आपको बतला ही दिया। अगर आप नॉर्मली यूज करते हो तो लिथियम आयन से आप 80 किलोमीटर तक अचीव कर सकते हो। बाकी अगर आप थोड़ा भगा के यूज करते हो तो थोड़ा सा कम हो जाएगा। अगर जेल वाला यूज करते हो तो भाई वही आपका 60 तक मिल जाएगा, 55-60 तक। तो देखो नॉर्मली यूज करना है ना, सिटी में ज़्यादा ट्रैवल नहीं है, 10-5 किलोमीटर चलना है डेली, तो आप जेल वाला भी ले लो भाई। बाद में ख़राब होगा यार, मान लो 2 साल में भी ख़राब हो जाता है, तो आप 9 से 10 हज़ार रुपये फिर बाद में डाल देना, फिर आपका नया बैटरी हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। देखो यहाँ पे ये कंफ्यूज हो जाता हूँ भाई इलेक्ट्रिक वाले में। अभी मैं हॉर्न मारना चाह रहा था और भूल ही गया भाई कि हॉर्न वाला बटन कहाँ है, नीचे मेरा हाथ चला गया था। ये थोड़ा सा हो जाता है, बाकी ड्राइव करते करते आपका आदत सा हो जाएगा। और यहाँ अंबिकापुर में गाय इतनी ढीठ है ना भाई, ये लोग देखो इनका पूंछ भी कटा है, फिर भी ये लोग मानेंगे नहीं भाई रोड पे खड़ा होने से। बताओ कितना गंदा एक्सीडेंट हो जाता है। खैर मैंने यहाँ पे आपको komaki VP चला के दिखला दिया, और भाई गाड़ी चलाने में मेरे को एक नंबर लगी। अभी थोड़ा इसको खड़ा करते हैं, और लोग बाग बोलते हैं भाई कि इसको लॉक करते हैं भाई, देखो अब इग्निशन बंद हो गया। लोग बाग बोलते हैं कि भाई बैटरी वाले में जान नहीं होता, ऐसा होता है वैसा होता है। अभी देखो यहाँ से मैंने चढ़ाया, 2 जने बैठे हुए थे, भाई ने आपको वेट भी बतलाया, तो कोई इशू नहीं हुआ भाई चढ़ने में, मतलब फटाक से चढ़ गई यार। इनमें टॉर्क अच्छा खासा होता है भाई, ये सीन हो जाता है। तो देख लेना भाई, मैंने आपको कंडीशन भी बतला दिया किनको लेना चाहिए किनको नहीं लेना चाहिए, अपने अकॉर्डिंग देख लेना। अगर आप अंबिकापुर या फिर खासकर छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हो तो इनके शोरूम में जरूर विजिट कर सकते हो। ये अंबिकापुर में MG road करके है, इधर ही के साइड पड़ता है। मैं इनका Contact number और एड्रेस डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इनका पूरा नाम भाई MJ enterprises करके है, मैं नंबर भी दे दूंगा। चलो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, thank you so much.